Hello friends, study with Mayank के Current Affairs सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 26 January 2022। तो चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए 10 मार्च, ऑप्शन बी 25 जनवरी, ऑप्शन सी 20 अप्रैल, ऑप्शन डी 30 अगस्त। देखिए, देश के मतदाताओं को चुनावी प्रक्रिया में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करने हेतु प्रतिवर्ष, प्रति हर वर्ष जो है आपका 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष इस दिवस का 12वां संस्करण मनाया जा रहा है। इस वर्ष के राष्ट्रीय मतदाता दिवस की थीम चुनावों को समावेशी, सुगम और सहभागी बनाना, चुनाव के दौरान मतदाताओं की सक्रिय भागीदारी को सुविधाजनक बनाने तथा सभी श्रेणियों के मतदाताओं के लिए पूरी प्रक्रिया को सरल व एक यादगार अनुभव बनाने के लिए भारत निर्वाचन आयोग की प्रतिबद्धता पर ध्यान केंद्रित करती है। भारत निर्वाचन आयोग का गठन 25 जनवरी 1950 को हुआ था। भारत सरकार ने राजनीतिक प्रक्रिया में युवाओं की भागीदारी को बढ़ाने के लिए निर्वाचन आयोग के स्थापना दिवस पर 25 जनवरी को वर्ष 2011 से राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत की थी। राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाए जाने के पीछे निर्वाचन आयोग का उद्देश्य अधिक मतदाता, विशेष रूप से नए मतदाता बनाना है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी 25 जनवरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, भारत में हर साल 25 जनवरी को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? ऑप्शन ए राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस, ऑप्शन बी राष्ट्रीय राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, ऑप्शन सी राष्ट्रीय पर्यटन दिवस, ऑप्शन डी राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस। देखिए, भारत के पर्यटन स्थलों के प्रचार प्रसार के लिए हर साल 25 दिसंबर को राष्ट्रीय पर्यटन दिवस मनाया जाता है। भारत सरकार ने देश की अर्थव्यवस्था के लिए पर्यटन के महत्व के बारे में जागरूक करने के लिए पर्यटन दिवस मनाने का फैसला लिया। भारतीय पर्यटन से करोड़ों लोगों को रोजगार मिलता है, तो वहीं देश की जीडीपी में भी बढ़ोतरी होती है। वैसे तो पूरी दुनिया में विश्व पर्यटन दिवस 27 दिसंबर को मनाया जाता है, लेकिन भारत का पर्यटन दिवस 25 जनवरी को होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी राष्ट्रीय पर्यटन दिवस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, लखनऊ आईपीएल फ्रेंचाइजी ने अपनी टीम का नया नया नाम जो है वो निम्न में से क्या रखने की घोषणा की है? ऑप्शन ऑप्शन ए है आपका Lucknow super giants, option B Lucknow super mega, option C Lucknow mega hots, option D है आपका लखनऊ ट्रेडा हॉट्स।
देखिए, इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल में पहली बार हिस्सा लेने वाली लखनऊ टीम ने अपने नाम का घोषणा कर दिया है। संजीव गोयनका ग्रुप की इस टीम का नाम लखनऊ सुपर जॉइंट्स होगा। आरपी संजीव गोयनका ग्रुप ने लखनऊ फ्रेंचाइजी को 7090 करोड़ रुपए में खरीदा था। केएल राहुल को लखनऊ फ्रेंचाइजी ने, ने कैप्टन बनाया है। इसके अतिरिक्त लखनऊ ने ऑस्ट्रेलियाई ऑलराउंडर मार्कस स्टोइनिस और भारत के अनकैप्ड लेग स्पिनर रवि बिश्नोई को साइन किया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका option option A Lucknow Super Giants. चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, आईसीसी की तरफ से साल 2021 की सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर निम्न में से किसे चुना गया है? Option A Mithali Raj, option B Jhulan Goswami, option C Deepti Sharma, option D Smriti Mandhana. देखिए, भारतीय स्टार स्मृति मंधाना को सभी प्रारूपों में शानदार प्रदर्शन के लिए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल ने साल 2021 का सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर चुना है। उनकी टक्कर इंग्लैंड के टेमी ब्यूमोट, दक्षिण अफ्रीका की लीजेल ली और आयरलैंड की गेबी लुइस से थी। हालांकि स्मृति मंधाना ने इस सभी को पीछे छोड़ते हुए अवार्ड अपने नाम किया। मंधाना ने दूसरी बार यह रिकॉर्ड अपने नाम किया है। वे इससे पहले 2018 में भी सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर और सर्वश्रेष्ठ महिला वनडे क्रिकेटर भी रह चुकी हैं। मंधाना दो बार यह अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी स्मृति मंधाना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, असम सरकार ने निम्न में से किसे राज्य का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव प्रदान किया है? Option A Cyrus Mistry, option B Ratan Tata, option C Natarajan Chandrasekaran, option C Rajesh Gopinathan. देखिए, टाटा सन्स के मानद चेयरमैन रतन टाटा को कैंसर देखभाल में योगदान के लिए असम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया जाएगा। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने रतन टाटा को असम वैभव सम्मान देने की घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने कहा कि असम के लोग राज्य में कैंसर की देखभाल के लिए उनके असाधारण योगदान के लिए उद्यमी के बहुत आभारी हैं। रतन टाटा की पहल पर टाटा ट्रस्ट ने असम सरकार के सहयोग से 2018 में 19 कैंसर देखभाल इकाई स्थापित करने का निर्णय लिया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी रतन टाटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, किस केंद्र शासित प्रदेश ने रियासी जिले के जेरी गांव को केंद्र शासित प्रदेश का पहला दुग्ध गांव घोषित किया है? Option A Lakshadweep, option B Dadra एवं नागर हवेली, ऑप्शन सी है आपका जम्मू कश्मीर, ऑप्शन डी दिल्ली।
देखिए, जम्मू कश्मीर प्रशासन ने रियासी जिले के जेरी गांव को केंद्र शासित प्रदेश का पहला दुग्ध गांव घोषित किया है। प्रशासन ने एकीकृत दुग्ध विकास योजना के तहत जेरी के लिए 57 अतिरिक्त डेयरी फार्म को मंजूरी भी दे दी है। रिपोर्ट के अनुसार जेरी में जेरी में फिलहाल कुल 73 डेयरी फार्म मौजूद है, जिसमें 370 गाय हैं। दुग्ध गांव का दर्जा मिलने से स्थानीय डेयरी संचालकों को वित्तीय सुरक्षा हासिल होगी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी, जम्मू कश्मीर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, हाल ही में किस राज्य के शोधकर्ताओं ने जीनस गनोडर्मा से संबंधित कवक की दो नई प्रजातियों की पहचान की है? Option A Tamil Nadu, option B Kerala, option C Karnataka, option D Assam. देखिए, हाल ही में केरल के शोधकर्ताओं ने जीनस जीनस गनोडर्मा संबंधित कवक की दो नई प्रजातियों की पहचान की है। उनका संबंध नारियल के तने की सड़न रोग से है। दो कवक प्रजातियां जिनमें आपका कन, कनोडर्मा केरलेस और कनोडर्मा स्यूडो एप्लानेटस एप्लांटम है। संक्रमण जड़ों से शुरू होता है, परंतु इसके लक्षणों में तना और पत्तियों का रंग बदलना वो सड़ना शामिल है। बात करते हैं कवक के बारे में, तो कवक एकल कोशिका या बहुजटिल कोशिकीय जीव हो सकते हैं। वे लगभग किसी भी आवास में पाए जाते हैं, लेकिन ज्यादातर जमीन पर पाए जमीन पर रहते हैं। मुख्य रूप से समुद्र या मीठे पानी के बजाय मिट्टी या पौधों पर पाए जाते हैं। अपघटक नामक समूह मृदा में या तो मृत पौधों के पदार्थ पर उगता है, जहां वे कार्बन और अन्य तत्वों के चक्रण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कुछ पौधों के परजीवी फफूंदी, स्कैब, पपड़ी जैसी बीमारियों का कारण बनते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी केरल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, हाल ही में कौन सा देश विश्व में खीरे का सबसे बड़ा निर्यातक देश बन गया है? Option A Nepal, option B चीन, ऑप्शन सी रूस, ऑप्शन डी भारत। देखिए, हाल ही में भारत विश्व में खीरे का सबसे बड़ा निर्यातक बन गया है। भारत ने अप्रैल अक्टूबर के दौरान 114 मिलियन अमेरिकी डॉलर के मूल्य के साथ एक लाख तेईस हजार आठ सौ छियालीस मीट्रिक टन ककड़ी और करकिन यानी अचारी खीरे का निर्यात किया। कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण ने बुनियादी ढांचे के विकास और संसाधित खीरे की गुणवत्ता बढ़ाने, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में उत्पाद को बढ़ावा देने और प्रसंस्करण इकाइयों में खाद्य सुरक्षा प्रबंधन प्रणालियों के क्रियान्वयन के लिए कई पहलें की हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी भारत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
23 जनवरी 2022 को पुरातत्व विभाग के किस पूर्व निदेशक का उम्र संबंधी जटिलताओं के कारण निधन हो गया? Option A R Nagaswamy, option B Vinod Sharma, option C V Vidyavati, option D इनमें से कोई नहीं। देखिए, पुरातत्व विभाग के पहले निदेशक आर नागास्वामी का 23 जनवरी 2022 को उम्र संबंधी जटिलताओं के कारण निधन हो गया। वो बयानवे वर्ष के थे। पुरातत्व, वास्तुकला, पुरालेख, मुद्रा शास्त्र, प्रतिमा विज्ञान, दक्षिण भारतीय कांस्य और मंदिर अनुष्ठानों से संबंधित नागास्वामी ने कोविड 19 महामारी के दौरान तमिलनाडु में मंदिरों को बंद करने के विचार का समर्थन किया था। विभिन्न क्षमताओं के साथ पुरातत्व विभाग की सेवा करने के बाद वो वर्ष 1966 में इसके निदेशक बने और वर्ष 1988 में अपनी सेवानिवृत्ति तक इस पद पर रहे। उन्होंने वर्ष 1983 में एक किताब masterpiece of early South Indian bronzes लिखी और विश्व शास्त्रीय तमिल सम्मेलन को चिन्हित करने के लिए तमिलनाडु सरकार हेतु एक पुस्तक का संकलन किया। उनकी अन्य महत्वपूर्ण पुस्तकें मामल्लपुरम से संबंधित है, जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस, उत्तर मेरू और गंगई कोट चोलपुरम द्वारा प्रकाशित है। उन्होंने तमिल में भी किताबें प्रकाशित की थी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए आर नागास्वामी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, ढाका में बीसवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता? Option A Kuzhikal from India, option B है आपका Mayar Jonjal, option C Sunny, option D Aaina Jal. देखिए, ढाका में बीसवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में पी एस विनोद राज निर्देशित फिल्म कुजगल कुजगल फ्रॉम इंडिया ने एशियाई फिल्म प्रतियोगिता खंड में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता। इसके अलावा फिल्मों के लिए दिए गए सत्रह पुरस्कारों में चार और भारतीय प्रविष्टियां भी शामिल थी। जयसूर्या को रंजीत शंकर निर्देशित फिल्म सनी के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार, सर्वश्रेष्ठ पटकथा लेखक इंद्रनील राय चौधरी और सुगाता सिन्हा को भारत बांग्लादेश फिल्म मायर जोंजाल हेतु तथा विशेष दर्शक पुरस्कार एमी वरुआ निर्देशित फिल्म सेमखोर को दिया गया। नेपाल से सुजीत विदारे निर्देशित फिल्म आईना झियाल को सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार दिया गया। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका option A Kuzhikal from India. तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day, take care.